जय हिंद सभी को, मैं Premjeet Singh, Jeet Foundation Classes में आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। और आज जो मैं लेके आया हूँ, जो जिसकी बात की थी मैंने मैथ से रिलेटेड कि जो गणित है हमारा, तो उसको हमको कैसे स्ट्रॉन्ग करना है। <clears throat> तो अब इस कड़ी में मैं कुछ चीज़ें बताऊंगा आपको, एक से दो वीडियोस, ठीक है। आपको लगेगा कि ये इसका सिलेबस से क्या लेना देना, देखिए स्टिक टू द सिलेबस ही रहेंगे हम, और ये रहा है रिकॉर्ड, और अगर आप लोग ट्रस्ट नहीं करिएगा तो फिर कौन करेगा कि अगर मैं ये लेके आ रहा हूँ तो इसके पीछे कोई वजह होगी, अदरवाइज 100 से 200 लोग नहीं देखते हैं और मैं ये वीडियो क्यों बनाने की जहमत उठाऊंगा। बट अगर मैं कोई काम कर रहा हूँ तो हमारा पर्सनली मानना है कि मैं उसका बेस्ट दूंगा, और इस कड़ी में ये जो, जो कैलकुलेशन के छोटे-मोटे जो पार्ट्स हैं इनको सॉल्व करना बड़ा ज़रूरी है, ठीक है। चलिए, तो अब आज मैं लेके आया हूँ निखिलम नवश्चरम दस्ता, यानी कि इसका सीधे-सीधे अर्थ होता है कि आखिरी जो है वो 10 से और बाकी जो है वो 9 से क्या कराना है, माइनस कराना है। यानी कि अब समझिए बात को, स्टेटमेंट को मैंने समझा दिया, अब इसको आप जाने दीजिए, ठीक। यूज़ कैसे करेंगे, कैसे हमको इसको क्वेश्चन में प्रयोग करना है, बनाना है, तो ये चीज़ आप ध्यान से देखिएगा कि भाई जो भी नंबर होगा, मतलब एक पर्टिकुलर नंबर मैंने मान लिया 3, जो भी उसका एक्टिव बेस होगा तो उससे क्या मिलेगा, अगर आप एक्टिव बेस में से नंबर को माइनस कराते हो तो आपको मिलेगा उसका पूरक। मतलब एक संख्या है उसकी पूरक संख्या कौन सी होगी, तो ये कैसे ज्ञात करेंगे, उसके जो आधार होंगे, क्रियात्मक आधार जो होंगे यानी एक्टिव बेस जो होंगे उसमें से माइनस करा के, तो इसका एक्टिव बेस लिया जाता है 10 को, माइनस कराइएगा 10 में से 3 को आएगा 7, यानी कि 3 हुई संख्या और 7 हुआ पूरक। या अगर आप संख्या लेते हो 7 को तो 3 हुआ पूरक और 10 क्या हुआ आधार। ये, ये समझिए, ठीक। अब जैसे कि मान लीजिए मैंने ले लिया एक संख्या 56, ठीक। अब इसका जो आधार होगा वो होगा 100, ये बहुत काम आने वाला है आगे। तो इसकी जो पूरक संख्या होगी वो क्या होगी भाई, हंड्रेड माइनस फिफ्टी सिक्स, तो ये आ जाएगा आपका आंसर 44, कि ये भाई क्या होगा, 56 का पूरक होगा। तो संख्या और पूरक और आधार, ये तीन चीज़ें आपने समझ ली। अब ये आगे बहुत जगह यूज़ होगा, ये एक ही जगह नहीं, मतलब अगर आपका अगर आधार 1000 है तो 3 अंकों की संख्या, आधार 10,000 है तो 4 अंकों की संख्या और उसका पूरक निकाला जाएगा। और ये बहुत फास्ट कैलकुलेशन, कहीं कहीं माइनस में ज़रूरत पड़ेगी, कैलकुलेशन में ज़रूरत पड़ेगी, तो आप ये याद रखिएगा कि आखिरी 10 से बाकी 9 से। जैसे कि मैंने पूछा छः हज़ार पाँच सौ तिहत्तर, इसका हमको ये एक संख्या दी हुई है, आपको एक नंबर दिया हुआ है, इसका पूरक बताइए, ठीक है। तो पूरक क्या होगा, सीधे तौर पे क्रियात्मक आधार से माइनस किया जाएगा। क्रियात्मक आधार इसका होता है 10,000, ठीक, अब इसमें से आप ट्रेडिशनल मेथड में माइनस कराते रहेंगे, या फिर आप ये याद रखिए कि आखिरी दस से और बाकी नौ से, जब भी इस तरीके का कुछ आए तो आप याद रखिए आखिरी दस से बाकी नौ से। तो आप देखिए इसको माइनस कराने जैसे जाऊंगा मैं तो आखिरी दस से मतलब दस में से तीन गया सात, ठीक है, अब बाकी नौ से, नौ में से दो गया सात गया दो, पाँच गया चार, छः गया तीन, ये आ गया इसका पूरक, ये आ गया संख्या, ठीक है। और दोनों का आधार कौन होगा, तो आधार होता है दस हजार, ठीक। मैं बस आपको संख्या और पूरक समझाना चाह रहा हूं कि ऐसा कभी भी दिया हो तो आप डायरेक्ट आखिरी अंक को दस से और बाकी को नौ से माइनस करके लिख दीजिए। इसका यूज़ क्या है, मतलब ये जो मैंने अभी सिखाया आपको, ठीक है, इसका प्रयोग कहाँ करेंगे, तो इसका प्रयोग देखिए होता है गुणा करने में, ठीक है। जो ये मेथड है इसका प्रयोग गुणा करने में होगा, वर्ग निकालने में होगा, बहुत जगह पे होगा। मैंने बस ये जानबूझ के बताया, मैं जान रहा हूँ इससे मुझे ही लॉस है कि लोग क्या है चीज़ों को डायरेक्ट लेते हैं कि डायरेक्ट मैं कुछ ऐसा बता दूँ, मैंने ट्रिक बनाया है, बट एज अ टीचर जो दिल है ना नहीं मानता कि भाई ये जिसने बनाया है वो लोगों को पता चलना चाहिए कि ये कहाँ से आया है, ठीक है। इस वजह से मैं अपने वीडियोस में पाँच से छः मिनट इनको जगह दूंगा ही, ये चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक। तो इसके लिए मैं सॉरी चाहूँगा। अब मैं आता हूँ, मैं डायरेक्ट आपको बता सकता था कि भाई ऐसे कर दो आसान है, ठीक है, बट नहीं, मैं वो नहीं कर सकता, मेरे लिए वो थोड़ा सा मुश्किल है। अब जैसे कि दो अंक की कोई संख्या है, इसका मल्टीप्लाई करना है, ठीक, इसका मल्टीप्लाई करना है। मैं आपको एक सिंपल से एग्जांपल समझाता हूं, सबको पता है आठ से छप्पन होगा, आंसर आएगा ना छप्पन, फिफ्टी सिक्स। बट मैं बता रहा हूं इसकी जो पूरक संख्या होगी आठ की वो होती है दो, सात की जो पूरक संख्या होगी वो कौन होगी, तीन, ठीक है। ये क्लियर है सब लोग को। अब ध्यान से देखिए, तीन दूना, इन दोनों को आपको गुणा करना है और इसमें से या तो इसको माइनस कराइए, इसमें से या तो इसको माइनस कराइए, यानी सात में से दो को माइनस करा दीजिए, आठ में से तीन को माइनस करा दीजिए, आपको आपका आंसर मिल जाएगा। छोटे से क्वेश्चन में मैंने आपको समझाने की कोशिश की है, दो तिया, और यहाँ पे हम करा देते हैं आठ में से माइनस तीन को, तो आठ में से माइनस किया तीन आया और यहाँ से जो माइनस किया उसमें से आया, तो हमारा आ गया आंसर छप्पन, फिफ्टी सिक्स, ठीक है। एट में से माइनस किया थ्री को, फाइव, टू और थ्री, सिक्स आ गया, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन के लिए देखते हैं। इसमें अगर ध्यान दीजिएगा, थोड़ा बड़ा लिखते हैं हम कि 98 है, 98 का जो बेस होगा 100, 100 से कितना कम है, ये तो दो कम है, अगर दो जुड़ जाए तो ये 100 हो जाएंगे, यानी दोनों एक दूसरे के पूरक हैं, दो और 100, तो सॉरी दो और अंठानवे, तो यानी टू यहाँ लिख देंगे, यहाँ लिख देंगे थ्री, और जाहिर सी बात है इन दोनों का क्या होता है मल्टीप्लाई, तो यहाँ हो जाएगा टू इंटू थ्री। बाकी या तो आप 98 में से 3 माइनस कराइए, मतलब अंठानवे में से 3 को माइनस कराइए, या 97 में से 2 को माइनस कराइए, सिंपली। तो मैंने इसमें से इसको माइनस करा दिया, आ गया इधर 95, ठीक है, तो ये आ गया 95 और यहां से आ गया 6, ठीक। लेकिन ध्यान देने वाला बात यह है कि जो सेपरेटर है, ठीक, उसके जो अगर इधर एक अंक आ रहा है और दो अंकों का हम गुणा कर रहे हैं तो यहाँ आप सिंपली क्या करेंगे, जीरो अप्लाई कर देंगे, तो आंसर आ जाएगा nine five zero six, nine five zero six. धीरे धीरे जैसे जैसे बढ़ते रहेगा मैं आपको इसके जो भी और भी ट्रिक्स हैं वो भी बताते रहूंगा कि और कहाँ कहाँ आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे प्लस सिक्स और यहाँ पे आएगा प्लस फोर, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, या इसको इसमें से माइनस कराइए, इसको इसमें से माइनस कराइए, आएगा नाइन्टी, तो आंसर आ गया नाइन जीरो टू फोर, मतलब कि इन दोनों का जो गुणनफल है वो कितना आएगा nine zero two four. Clear. अब एक क्वेश्चन ऐसा लेते हैं कि ये दिया हुआ है, ध्यान दीजिएगा कि वन वन टू और नाइन्टी एट, क्लियर। ध्यान से देखेंगे तो इसका पूरा का आएगा माइनस ट्वेल्व, क्योंकि एक सौ बारह और माइनस बारह मिलके होंगे सौ, नाइन्टी एट का आएगा टू, क्लियर। दोनों को मल्टीप्लाई कराएंगे, ये प्लस में है और एक माइनस में है, क्लियर। दोनों को अगर मल्टीप्लाई कराएंगे तो आएगा माइनस ट्वेंटी फोर, बारह दूना चौबीस, माइनस चौबीस, ठीक। अब या तो इसमें से इसको माइनस कराइए या तो इसमें से इसको माइनस कराइए, लेकिन ध्यान दीजिएगा चिन्ह का बड़ा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अगर 98 में से इसको माइनस कराने जाता हूं तो ये जुड़ जाएगा, 98 माइनस माइनस ऑफ 12 होगा, या फिर 112 में से डायरेक्ट माइनस कराता, दोनों ही केसेस में आता है 110 ही। और यहां पे सेपरेटर के बाद यहां पे है माइनस चौबीस, ठीक, लेकिन यहां माइनस चौबीस ले नहीं सकते, तो अब माइनस चौबीस नहीं ले सकते तो क्या लेंगे भाई, तो यहां से एक जाएगा और यहां जो है देखिए ये इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा वाली संख्या है और उसका मान है 110, और उसमें से एक अगर जाता है मतलब 100 जाएगा, और 100 जाएगा अगर तो ये आंसर देगा आपको, यहाँ बचेगा 110 में से एक चले गया तो यहाँ बचेगा 109, लेकिन इधर जाएगा 100, 100 में से 24 को घटा दीजिएगा तो आ जाएगा 76। तो इस तरीके से दो अंकों का गुणा करा हम लोगों ने, ठीक है, चौबीस सौ में से घटा दिया गया छिहत्तर आ गया। अब एक क्वेश्चन और देखते हैं कि 112 है और 106 है, ठीक, यानी इसका पूरक होगा माइनस बारह, इसका पूरक होगा माइनस छः। भाई दोनों मिलकर सौ करने चाहिए, उनके आधार के बराबर उनका मान आना चाहिए। तो ध्यान से देखिएगा कि बारह छः बहत्तर और ये क्या आ गया प्लस में, अगर प्लस में आ गया हमको उसके बाद वो लेके कैरी करके और उसमें से माइनस कराने की जरूरत नहीं पड़ने वाली। इसमें से या तो इसको माइनस कराइए, इसमें से या तो इसको माइनस कराइए, दोनों ही माइनस कराने जाइएगा आप तो देखिए 106 माइनस माइनस बारह यानी कि one one eight seven two आ गया इस क्वेश्चन का आंसर one one eight seven two. क्यों माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो क्या आ गया हमारा आंसर one one eight seven two. तो इस तरीके से मल्टीप्लाई के लिए ये यूज होता है, ये जो मेथड था। अब इसके बाद मल्टीप्लाई के बाद जो हमारा अगला जो टॉपिक रहेगा, ठीक, इसके अलावा मैं आपको एक होमवर्क देता हूं, आप उसका मुझे आंसर कर दीजिएगा, ठीक, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा अगर आपको ये अच्छा लगेगा सीखने में।
और और कहिएगा तो मैं और डिटेल में बताऊंगा। इसका यूज़ बहुत होता है मैथ्स में भाई। Nine nine eight one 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 zero, ये दोनों का मल्टीप्लाई करके कमेंट करना है, बताना है कि क्या आएगा आंसर। क्लियर? तो तब तक के लिए अब एक ज़रूरी बात यह है, इस वीडियो में बता देना चाहता हूं कि मैथ्स के वीडियो आएंगे, बट छोटे-छोटे शुरू में जो है ना कैलकुलेशन से रिलेटेड जो भी मेरे पास है वो मैं ला के रखूँगा, आप लोग पसंद करिएगा, यूज़फुल लगेगा, मैं मेंशन करके रखूँगा ही उसको, तो वो आप पढ़िएगा। अदरवाइज जब चैप्टर, चैप्टर चालू होंगे तो वो एकदम स्ट्रिक्ट टू द सिलेबस होंगे और समझ लीजिए कि ये उसका हिस्सा है। दो घंटे में दो सौ क्वेश्चन बनाने हैं आपको मैथ्स और रीजनिंग के, तो पूरा काम स्पीड का है। बाकी भरोसा रखिए। और अब मैं ग्लोब लेके आया था तो वो आपके सिलेबस का हिस्सा है, आपको बहुत जल्दी एहसास होने वाला है, ठीक। लेकिन चलिए कोई नहीं, मिलेंगे पूरी तैयारी के साथ, लगे रहना है आपको, बड़ा ही चैलेंज है, ठीक है। हार नहीं मानना है, गिव अप नहीं करना है और भरोसा रखना है, ठीक है। एक दूसरे का साथ देके आगे बढ़ेंगे और डेली फिक्स टाइम पे भी वीडियोस आएंगे। ये वीडियो में खास करके मुझे यही बात करनी थी, तो बात अगर हो और कुछ पढ़े ना तो मज़ा नहीं आता, तो इसलिए पढ़ा भी हमने। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।